सो हाय दोस्तों, स्वागत करते हो एक बार फिर आपका हमारी Bol Fatafat फैमिली में। तो भाई न्यू ईयर शुरू हुआ नहीं और उससे पहले ही घर में जो है वो कांड पे कांड, कांड पे कांड, कांड पे कांड जो है वो हुए जा रहे हैं। जी हाँ, डबल इविक्शन तो घर के अंदर हो ही चुका है रिंकू धवन और नील भट्ट का, और उसके बाद जो है वो अनुराग डोभाल को कहीं ना कहीं भाई लग गया है डर। जी हाँ, जैसा कि हमने देखा कि जब भी अनुराग डोभाल जो है वो नॉमिनेशन में आते हैं तो उनको जो है वो अपनी ब्रो सेना याद आने लग जाती है। जैसा कि पहले फुल वीक के लिए, फुल सीजन के लिए जब वो नॉमिनेटेड थे तो वो हमेशा अपनी ब्रो सेना को याद करते रहते थे, लेकिन जैसे ही वो इस नॉमिनेशन की प्रक्रिया से बाहर निकले उन्होंने चार पांच हफ्ते तक उन्हें अपनी ब्रो सेना याद ही नहीं है। अब जब दोबारा उनको ये चीजें दिखाई दे रही है कि रूल ब्रेक्स के आधार पर भी लोगों को जो है वो घर से बाहर निकाला जा रहा है, जैसे कि ऐश्वर्या को निकाला गया, जैसे कि नील भट्ट का मिडनाइट इविक्शन हुआ है, तो एक और डर जो है कहीं ना कहीं अनुराग डोभाल के अंदर बन गया है। वहीं पर न्यू ईयर रेजुलेशन के चलते उनको जो है ये मिला है कि भाई उनको सभी घर वालों के जो है वो काम करने पड़ेंगे, चाहे घर वाले चाय बनाने के लिए कहेंगे तो उन्हें चाय बनानी पड़ेगी, घर वाले उनको अपने पर्सनल काम करवाएंगे तो उन्हें घर वालों के पर्सनल काम भी जो है वो करने पड़ेंगे। अब ये मुद्दा क्यों हुआ है, शायद ये इसी चीज के चलते मुझे लग रहा है कि घर के अंदर मुद्दा हुआ है और जिस पर जो है अनुराग डोभाल भड़कते हुए नजर आते हैं और बोलते हैं कि भाई मैं जो है वो कुछ नहीं करने वाला, मैं कुछ नहीं करने वाला, क्योंकि मुझे मेरी ब्रो सेना के ऊपर पूरा विश्वास है, मुझे मेरी ब्रो सेना जो है वो जिता देगी और तुम लोग जो है कुछ भी नहीं कर पाओगे। और इस चीज के चलते जो है वो मुनावर फारूकी और अनुराग डोभाल के बीच में बहुत तगड़ी वाली जो है वो फाइट हो गई है। अभिषेक कुमार भी जो है वो मैदान में उतरे हैं और उनकी इस स्टेटमेंट की वजह से कि तुम कुछ भी कर लो, उनके इस घमंड की वजह से कि तुम कुछ भी कर लो, मेरी ब्रो सेना जो है वो मैं जिता दूंगा, मेरी ब्रो सेना जो है वो मुझको जिता देगी, पूरा घर वर्सेस जो है वो अनुराग डोभाल हो गया है। तो क्या कुछ कहना चाहेंगे आप अनुराग डोभाल के इस स्टेटमेंट के बारे में, या फिर जब भी वो नॉमिनेशन में आते हैं या जब भी उन्हें बाहर जाने का खतरा होता है तो उनको अपनी ब्रो सेना याद आती है? प्लीज हमें हमारे इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और सारे लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल Bol Fatafat को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।